गुड मारिंग अब्रीवन आश्का हमारा टोपिक है फंडामेंटल्स ओफ कम्प्यूटर तो इसके अंदर मैं आपको बताऊंगी सबसे पहले डेक्स्टॉप विंडो की कम्पोनेंट्स के बारे में देन हम बात करेंगे वटीस कम्प्यूटर उसके बाद मैं आपको कुछ ड करेंवा इसके बारे में तो लेट्सटार आए टोपिक में डेक्स्टॉफ विंडो के अंदर आपको दिखायी रहा है इक नीचे के बार इस बार को यह area दिखाए दे रहा है इसे हम बोलते है notification area और साथ में आपको date and time भी display होगा उसके बाद आप देख पार हो यहाँ पर यह कुछ documents या software है और हर एक document या software के साथ आपको छोटी छोटी graphical images display हो रही है इन ही graphical images को हम बोलते है icons जिससे मैं आपको एक चोटा सा example देती हूं सबने mobile phone यूज किया है तो आप whatsapp यूज करते हूं तो आप देखते हूं whatsapp का एक छोटा सा graphical image बना होता है जिसके उपर हम click करते हैं तो वो जो graphical image होती है उसी को हम क्या बोलते है icons ठीक है तो अब हम बात करते हैं what is computer तो computer क्या होता है computer एक electronic machine है जिससे हम data देते हैं input के तोर पी व है उसे process करता है और memory में store करके हमें क्या देता है output यह होता है हमारा computer अब मैं आपको इसकी working बता दोती हूं तो computer के अंदर आपको basically four units से याद रखनी है सबसे पहली है हमारी input unit, second है हमारी processing, third है storage और fourth है output computer इन चार पार्स के उपर work करता है इन चारों units को जब हम combine कर देते हैं तो हमारा क्या बनता है computer means input, processing, storage और output इन four units को हमने combine किया तो हमारा क्या बन जाएगा computer तो देखो क्या होता है हम input unit के द्वारा computer को क्या देते है data processing unit को क्या देते है data, processing unit है यहाँ पर CPU, CPU की full form होते है central processing unit तो यह unit क्या करती है, जो data दिया है input devices ने, उसे process करती है, process करने के बाद उसे memory में store करती है और memory में store करने के बाद जो information होती है हमारी processing के बाद, वो information provide की जाती है output devices को तो यह काम करता है हमारा computer, देखो computer का मैं एक छोटा से example देती हूँ, computer जो होता है वो बिल्कुल human being की तरह काम करता है जैसे हम कैसे काम करते हैं, अगर हमें किसी ने आवाज दी, हम वो सुनते हैं, कानों से input गई, हमारे पास, कहां पे गई, हमारे brain के पास input गई, right हमारे brain ने उसके उपर processing की और processing करने के बाद, जिसने हमें आवाज दी थी, हम उसको क्या करते हैं, response करते हैं, right तो जो हमने response किया, वो क्या हुआ हमारा output, अभी समझ आया, तो यहीं काम करता है हमारा computer, हम उसे input देते हैं, वे उसे process करता है, then memory में store करता है, और हमें वापिस से क्या देता है, output, right अब हम बात करते हैं, input device की बारे में, तो input device, वे है device होता है, जिसके द्वारा user, computer को data provide कराता है, right तो अभी मैं कुछ input devices के बारे में बताती हूँ, जैसे अगर हमें computer को data देना है, touch करकी, तो उसके लिए हम use करते हैं, touch screen का अगर हमें data देना है, image की form में, तो उसके लिए हम use करते हैं, camera अगर हमारे data hard copy की form में है, और उसे हमें digital form में convert करके computer को देना है, तो उसके लिए हम use करते हैं, scanner का voice के through, अगर हम data देना चाहते computer को, तो उसके लिए हम use करते हैं, microphone का क्लिक करके अगर हम data देना चाहतें computer को तो उसके लिए हम use करते हैं mouse का type करके data देना है तो उसके लिए हम use करेंगे keyboard games में हम use करते है joystick same जैसे आप image की form में data देना है तो उसके लिए आप camera भी use कर सकते हैं और webcam भी और last हमारे पास input device है track ball अब हम बात करते हैं output devices के बारे में तो output device होता क्या है वह device जिसके द्वारा computer data को user तक देता है उस device को हम क्या करते है output device जैसे computer ने अगर कुछ भी display कराना है तो वो display कराने के लिए use करता है monitor का अगर हम hard copy के form में output चाते हैं hard copy मिन्स जैसे हम touch कर सकते हैं अगर हमें hard copy के form में output चाहिए तो उसके लिए हम use करते हैं printer का अगर हमें voice form में output चाहिए तो उसके लिए हम use करते हैं speaker का देखिए जिसे आप song सुनते हो तो वो हम song किसके द्वारा सुन पाते हैं speaker के द्वारा right तो इसी तरीके से हमें अगर computer से कोई आवाज sound की form में अगर output चाहिए तो इसके लिए हम किसका use करते हैं? Speaker या फिर headset का Next है हमारा projector Projector और monitor दोनों same होती है Visible form में हमें data को provide कराती है बस monitor के अंदर हमारी जो screen होती है वो small होती है And projector के अंदर हमारी जो screen होती है वो large होती है ताकि हम large number of persons को अपनी output असानी से visible करा सके Right Next है हमारा plotter Plotter और printer ये दोनों same होती है Difference क्या है Printer small sizes की image को print करता है And plotter large size की images को print करता है Right तो ये output devices हैं आपकी अब हम बात करते हैं Storage devices के बारे में हमने अगर data को memory में store करना है तो उसके लिए हम किसका यूज़ करते है Storage devices का तो मैं आपको बता देती हूँ कुछ storage devices के बारे में जैसे की computer के अंदर हमें data store करने के लिए हम यूज़ करते हैं Next है हमारा floppy हम यूज़ करते है Memory card का भी यूज़ करते है Data को store करने के लिए जिसे हमारे phone में हम data store करते हैं वो memory card के अंदर ही हम data store करते हैं Pen drive के अंदर भी हम data store कर सकते हैं And tape के अंदर भी data store होता था Right उसके बाद अब हम बात करते हैं processing device की सबसे main जो काम करता है वो हमारा काम होते है processing device का Processing device computer के लिए एक तरह से brain होता है Brain of computer वो होता है हमारा processing device अब में processing device का नाम भी आपको बताऊंगी तो सबसे पहले में आपको बता दो Processing device होता क्या है यह वो device है जो user से input लेता है उसे प्रोसेस करता है और क्या देता है output ठीक है तो अभी देखिए हमारा जो CPU होता है वो क्या होता है processing device जिसे हम input दी हमने CPU को और CPU के अंदर ये तीन units होती है memory unit, control unit, ALU, arithmetic and logical unit तो ये जो 3 units हैं इनके द्वारा CPU हमारी input के ओपर processing करता है और output device को क्या देता है output ये था छोटा सा introduction कम्प्यूटर के बारे में I hope आप सबको समझ आया होगा थैंक्स पर वोचिए मैं वीडियो